Hello friends, welcome back to my channel, दोस्तों मेरा जो चैनल ही इस पर आप लोग एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जागे जहाँ पर मैं केरियर काइड़ वीडियो को अपलोड करता हूँ जहाँ पर आप लोग को पता चलेगा कि कैसे कैसे आप कोई भी कोर्स करने के बाद कौन सा कौन सा जॉब कर सकते हो कौन सा कौन सा बिजनेस कर से तो कौन सा कौन सा नहीं स्कील से अप्रेड कर से कौन सा कौन सा कौर्स करने के बाद कंप्यूटर करने को आपको अच्छा का सा जॉब मिल सकता है तो यह सारे चीज़ के बारे में मैं वहाँ पर वीडियो अपलोड करता हूँ जो आप लोग के टाइम पर जो भी students रहते हैं वो लोग सोचते हैं कि हम लोग कोई भी bachelor degree कर लिए चाहिए हम B.tech करे चाहिए हम B.C.A करे चाहिए लोग जब master's करने जाएंगे तब हम लोग का focus रहेगा हम लोग के MBA करना है कि इसी के बारे में बात करेंगे कि जो लोग सोचते हो कि MBA करने से जाधा जौब मिलता है वो लोग सही सोचते हो या गलस हो तो वीडियो को आगे देखते हैं उम्मिद कर तो वीडियो आप लोग के सवागत है दोस्तों जो thinking हम लोग के दिमाग में है कि MBA करने से जौब मिलता है पहली बात तो है ऐसा भी नहीं है कि MBA करने से जौब नहीं मिलता है और ऐसा भी नहीं कि MBA करने से ही जौब मिलता है देखो दोस्तों बात क्या हो जाता है कि आप लोग जब एक bachelor degree करते हो तब आ सब कोई चाहडाएं इंब्या करने का बट ये सुनकर आप लोग कहाड़ा कि सिर्फ 7% लोग जो होते हैं इंब्या करने के बस MBA, MBA, MBA के पीछे मत भागो, बहुत सारे चीज़ है, अभी के टाइम पे digital marketing इतना booming market है, आप लोग चाहो तो digital marketing पे भी जा सकते हो, digital marketing का course करो, मेरे चैनल पे आप लोगो बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, जहां पे आप पढ़ाए के साथ साथ part time काम कर सकते हो, पढ़ाए कर सोच रहो, जो वीडियो भी आप लोग के लिए बहुत ही ज़ादे हिल्फुल होगा कि कुछ skills से जो आप लोग के अंदर अगर रहेगा, तो obviously वो आप future में एक अच्छा कासा जॉब ले सकते हो, तो देखो यह सारा चीज़ दिमाग से पहले हटा दो कि मेरे को MBA करना है, बैचलर डिग्री करो, आप अगर B.T.E.C. करो, B.C.A. करो, M.C.A. करो, सिर्फ MBA पे फोकस मत करो, हूँगी सब कोई आप MBA पे ही फोकस कर ला है, पहला बात है कि आप किसी भी उनिवर्सिली कॉलेज से करो, हम IAM का बात नहीं कर रहा है, हम IAM को साइट पे रहा है, क्यों सा आपके MBA को complete किये हो, अगर आपके college institute अच्छा नहीं होता है, तब क्या हो जाता है कि आपके college में पहली बात तो है कि campusing के लिए लोग नहीं आते हैं, दूसरा बात है कि आपको छोड़के जो बड़ा-बड़ा college रहता है, वो सारे college के जो भी students रहता है, उन लोगो प्रेपर college पे, try का और top 50 college के अंदर, या top 50 institute के अंदर, जो भी आता है, वो सारे college institute से अपना MBA करने का, इससे क्या होता है, अप लोग के सामने campusing के जादा मौका मिल जाता है, और उसके साथ साथ आप लोगो जॉब मिलने का चांस भी रहे जाता है, पर मेरा एक ही suggestion है, सिर्के MBA लेके यूटूब पे काम करते रहो, ऐसा नहीं है, कि है social media influencer बन जाओ, ऐसा नहीं, बहुत सारे courses है, जो सीखने के बाद, आप तो एक job मिल सकता है, उसके साथ साथ आप खुद का भी बिजनेस को develop कर सकते हो, आप freelancing कर सकते हो, बहुत सारे freelancer है, जो से freelancing करके अपना घर चलाते है मतलब वो ही उसका primary काम है, primary job है, तो आप freelancing स्टार्ट करो, उसके बाद आप खुद कर सकते हो, उसको आप एक business पे भी convert कर सकते हो, तो मेरा यहीं suggestion रहेगा, MBA friend है, तो top 50 colleges MBA करो, वरना दूसर को एको ढूंडो, जहां से आप लोग shine कर सकते हो, आप लोग को जादा मौका मिल सकता है, तो दोस्तों यही था मेरा आज का वीडियो, उमीद कर तो वीडियो आप लोग को पसंदा, अगर वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शियर कर देना, चैनल पर ना दूचे लोग को सब्स्राइब कर देना, कोई भी question है, वीडियो के comment section पे नहीं, तो स्क के लिए, bye-bye, take care, अच्छे सरा ना, ठीक सरा है.